Welcome friends to online academy classes, आप सभी का online academy classes में बहुत-बहुत स्वागत है और आज की वीडियो में हम casual के use को study करेंगे Its meaning is to persuade someone to do something by pleasant talk and flattery मतलब अगर कोई इंसान किसी चीज को करने के लिए राजी ना हो तो उस इंसान से अच्छी अच्छी बाते करना उसको फुसलाना थोड़ी चापलूसी करने पड़े तो चापलूसी भी करना जिससे वह इंसान उस काम को करने के लिए राजी हो जाए जो वो करना नहीं चाहता हूँ तो आप ऐसी situation में casual का use करेंगे And now, it's time to see some example The first example is, he is intelligent student and he was not ready to drink alcohol in the party But his friend casual him to drink मतलब वह बिद्धी मान चातर है और वह party में शराब पीने के लिए तयार भी नहीं था लेकिन उसके दोस्तों ने उसे पीने के लिए schedule किया Next example Owner is not ready to sell his house In fact, many brokers have tried to schedule him मतलब मालिक अपने घर को बेचने के लिए तयार नहीं है बलकि कई दलालों ने या कई दोकर ने उसे casual करने की कोशिश की Next example It is difficult for boys to casual father then mother आप सब इस बात से I think agree करेंगे इसका मतलब होता है लड़कों के लिए पिता को casual करना मुश्किल होता है मा की तुनना में So friends, ये था casual जो एक verb होता है और उसका use तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही जल्दी मिलेंगे अपनी नई वीडियो में Have a nice day, bye bye